नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं, घर में प्रवेश करते ही खुशियों की बहार ला देती है इन राशि की बहुएँ। दोस्तों, हर घर में जब भी बेटा कमाने लायक हो जाता है तो उसके घर वाले आने वाले समय में उसके लिए बहू की तलाश शुरू कर देते हैं। वैसे तो बहू ढूंढते समय लोग कई सारी चीजों पर ध्यान देते हैं, लेकिन एक बेसिक सोच यही होती है कि घर में वही बहू आए जो परिवार की झोली में खुशियां ही खुशियां भर दे। घर में कलह करने वाली, माँ बेटे में फूट डालने वाली या किसी के प्रति बुरी सोच रखने वाली लड़कियों को कोई भी घर की बहू नहीं बनाना चाहता। सभी की यही कोशिश होती है कि शादी के बाद उनके परिवार में खुशियों की बहार आ जाए। ऐसे में ये बात पूरी तरह से इस बात पर निर्भर करती है कि हम जिस लड़की को बहू बनाने वाले हैं उसकी सोच और नेचर कैसा है। यही आपके घर की खुशियों की चाबी होती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज हम आपको कुछ ऐसी राशियों के नाम बताने जा रहे हैं जिनकी जातक महिलाएं एक बहुत ही अच्छी बहू साबित होती है। यदि आप इन राशि की महिलाओं को घर में बहू बनाकर लेकर आते हैं तो आपकी फैमिली में खुशियां आने में देर नहीं लगेगी। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हमारे ज्योतिष शास्त्र में किसी भी व्यक्ति के नेचर के बारे में बताने की योग्यता भरपूर मात्रा में कई बड़े-बड़े पंडित इन राशियों के आधार पर ही लड़की के बारे में सब कुछ बता देते हैं, इसलिए ये बात काफी हद तक रियल लाइफ में सच साबित होती है। होगा ये फायदा। इसके पहले कि हम आपको उन भाग्यशाली राशियों के नाम बताएं, आइए पहले ये जान लेते हैं कि इन राशियों की बहुएं लाने पर आपको क्या-क्या लाभ होंगे। दरअसल ये राशि की महिलाएं बेहद समझदार नेचर की होती हैं। ये अपने परिवार को भला बुरा अच्छे से समझ पाती है। इन्हें परिवार में फूट डालने या उसे तोड़ने में आनंद नहीं आता, बल्कि ये तो पूरे घर वालों को साथ लेकर चलने में समर्थ होती हैं। इनकी इसी सोच से फैमिली में प्रेम भाव बना रहता है। इसके साथ ही ये महिलाएं घर की तरक्की में भी बहुत साथ देती हैं। इनके हाथ में यदि घर खर्च चलाने की आप जिम्मेदारी सौंपते हैं और इन्हें परिवार के अहम निर्णय में शामिल करते हैं तो ये आर्थिक रूप से आपको काफी आगे ले जा सकती हैं। ये हैं वे लक्की राशियां। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र की माने तो कन्या, कर्क और कुंभ राशि की महिलाएं घर में खुशियां लाती है। अर्थात इस राशि की महिलाओं को बहू बनाने के बाद घर के टुकड़े होने की चांस ना के बराबर रहते हैं। हालांकि इसका मतलब ये नहीं कि अन्य राशियों की महिलाएं अच्छी बहू नहीं बनती, लेकिन हाँ, इन राशि की लड़कियों में कुछ खास बात होती है जो इन्हें सबसे अलग करती है। ये सारी बातें इस राशि की पिचहत्तर प्रतिशत महिलाओं पर ही लागू होती है। ऐसा भी हो सकता है कि बाकी की पच्चीस प्रतिशत महिलाओं का नेचर और सोच ऐसी ना हो। वैसे यदि आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं।
दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।